How to fix session expire problem in Google Chrome. दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप सीजन Expired Problem को अपने गूगल Chrome में फिक्स कर सकते हैं। वीडियो के साथ बने रहिएगा दोस्तों, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को दबाना और इस वीडियो को एक लाइक अभी के अभी कर दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए हम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं उसके और बढ़ते हैं। सबसे पहले आपको खोल लेना है अपने मोबाइल के सेटिंग्स पर और उसके बाद में आपको स्क्रॉल डाउन करके एकदम नीचे आना है और आपको ढूंढना है एप्लीकेशन मैनेजर। एप्लीकेशन मैनेजर पे आपको बेसिकली आना होगा, ठीक है। हर मोबाइल में अलग अलग शो करता है, किसी में ऐप्स, किसी में इंस्टॉल्ड ऐप्स, किसी में एप्लीकेशन मैनेजर, किसी में ऐप मैनेजमेंट। उसके बाद में यहाँ पे आने के बाद में दोस्तों आपको all application, all apps select कर लेना है और यहाँ पे दोस्तों आपको गूगल Chrome जो है वो ढूंढ लेना है। चलिए हम Chrome ढूंढ लेते हैं, यहाँ पे स्क्रॉल करते हैं यहाँ पे और जैसे कि आप देख सकते हो Chrome मिल चुका है, यहाँ पे ओपन करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको एक बार फोर्स स्टॉप पे क्लिक करना है और इसे आपको एक बार फोर्स स्टॉप कर देना है, ठीक है। इसे जैसे आप फोर्स स्टॉप करते हैं उसके बाद में आपको जाना है स्टोरेज यूसेज पे और यहाँ पे डाटा क्लियर पे क्लिक करके क्लियर कर दीजिएगा डाटा को, ठीक है। उसके बाद में बैक चले आइए और यहाँ पे दोस्तों आपको परमिशन पे जाना है और यहाँ पे सारा परमिशन आपको अलाउ करना है, ठीक है। ये सारा परमिशन को अलाउ कर दीजिएगा। उसके बाद में दोस्तों जाके अपना गूगल Chrome को खोल के चेक कीजिएगा, आपका सीजन Expired Problem वो सॉल्व होके रहेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आएगा। Thanks for watching.